Explain the meaning of malleable and ductile. तो मेलाइबल का क्या मीनिंग होता है और ductile का क्या मीनिंग होता है, ये हमें बताना है। ठीक है, तो देखिए, तो मेलाइबल का मतलब होता है कि एबिलिटी ऑफ मेटल, किसी मेटल की वो एबिलिटी जो उसे हैमर करने पर या प्रेस करने पर उसके सीट्स बनाए जा सकें। क्या बनाए जा सकें? सीट बनाई जा सकें। Ability of metal to be drawn into the sheet, ठीक है, तो मेलाबिलिटी उसको हम कहते हैं। तो कोई मेटल जो है वो मेलाएबल होगा या उसमें मेलाबिलिटी की प्रॉपर्टी होगी, कब कहेंगे? व्हेन मटेरियल की जो एबिलिटी है, materials ability to be hammered और प्रेस्ड इनटू थिन सीट्स, उसके जो है थिन सीट्स बनाए जा सकते हो तो विदाउट ब्रेकिंग, तो हम ये कहेंगे कि वो मेलाइबल है, यानी उसमें मेलाबिलिटी की प्रॉपर्टी है। दूसरा होता है डक्टिलिटी। तो डक्टिलिटी भी इसी से रिलेटेड वर्ड है, यानी कोई ऐसा मेटल जिसको हम खींच करके उसके वायर बना सकते हो, तो उसमें डक्टिलिटी का जो गुण है वो होगा। तो malleability is describe as a materials ability to be stretch, stretch मतलब खींचा जा सकता है, to be stretch into thin wires, और उसके पतले तार बनाए जा सकते हो विदाउट ब्रेकिंग, बिना टूटे। तो अगर थिन वायर बनाए जा सकते हैं तो ये प्रॉपर्टी होती है डक्टिलिटी, और अगर थिन सीट बनाई जा सकती है तो इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं मेलेबिलिटी। क्लियर है? तो इसमें कोई कंफ्यूजन? ठीक है।